आइए आप सभी का स्वागत है माई CROCHET CHANNEL में। तो मैं आज एक बेबी कैप बनाने जा रही हूँ। तो उसका नाप हम लेंगे इंच टेप से। तो इंच टेप से किस तरह से लेंगे, सर की गोलाई में हम इस तरह से रखेंगे, ऐसे घुमाते इंच टेप को रखना है और सर की गोलाई में नाप लेंगे। जितनी हमारी यहाँ पे गोलाई आएगी, यानी सोलह इंच आए, सत्रह, अठारह, जितने भी बड़े छोटे जिसी के हिसाब से भी बना रही है उतनी गोलाई में नाप लें। और चेन हम बनाएँगे आठ के गुने में। आठ के गुने में हम चेन ले लेंगे। एक दो चेन एक्स्ट्रा हो भी जाए अगर तो कोई ये नहीं है, उसमें हम बना सकते हैं, लेकिन आठ के गुने में ही चेन लेते हुए आपको इसका मेजरमेंट लेना है। जैसे मैं अभी बना रही हूँ पंद्रह से सोलह इंच तक इसके बनाऊंगी, तो देखती हूँ चेन कितनी बन के आती है। तो आठ के गुने में हम चेन लेंगे। तो सबसे पहले हम चेन ले लेते हैं। यहाँ हम जो आपको मनपसंद ऊल हो उसे आप इसे ले सकती हैं। और क्रोशिया नंबर यहाँ पे यूज़ करेंगे हम थ्री एम एम क्रोशिया, और यहाँ पे देख सकते हैं तो फाइव नंबर लिखा हुआ है। इस तरह से सबसे पहले हम गांठ लगा लेंगे और आठ के गुने में चेन डालते हुए हम इसे बना लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये हमारी एक डिज़ाइन बनेगी। फिर से यहाँ से काउंट करेंगे हम, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये दो डिज़ाइन हो गई। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, ये तीन डिज़ाइन। एक, दो, तीन, तीन, चार, पाँच, इसी तरह से करते हुए हम आठ आठ करते हुए हम सोलह इंच तक इसकी बना लेते हैं। फिर आपको दिखाते हैं। यहाँ पे जो हमने चेन बनाई है, टोटल हमने अस्सी चेन बनाई है, यानी एट्टी चेन हमने बना ली है इसमें। अब देखिए इस तरह से इंच टेप से नापेंगे हमको, इस तरह से इसे सीधा करना है और यहाँ से नापना हम शुरू करेंगे। इस तरह से रखते हुए खींचना नहीं है हमें, इस तरह से नापेंगे हम, सिर्फ हल्के हाथों से नापना है इसको। सॉरी, देखिए यानी सोलह इंच से थोड़ा सा कम है, यानी पंद्रह के आसपास है, इतना हम बना लेंगे। सेंटीमीटर तो देखें तो थर्टी नाइन सेंटीमीटर है। अब चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चेन को सीधा कर लेंगे, इस तरह से पहले क्रोशिया डाल लेंगे और चेन को सीधा करना है हमें। इस तरह से चेन को पकड़ते हुए सीधा कर लें। सबसे फर्स्ट वाली चेन पे डालेंगे हम इस तरह से घुमाते हुए, जो हमने पहली चेन बनाई है यहाँ पे डालेंगे इसे, ऐसे स्लिप करते हुए इसे जॉइंट कर लेंगे।
और पहले चेन से निकाल लेंगे हम यहाँ इस तरह से। अब यहाँ पे एक चेन लेंगे हम, क्रोशिया पे धागा लेंगे। अब देखिए यहाँ से इस चेन में तो हमारा बुना हुआ यहाँ से काउंट करेंगे। One two three fourth number chain पे डालते हुए हम यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएँगे। चौथे नंबर चेन पे हमें डाल के डबल क्रोशिया करना है, ये ध्यान रखना है आपको। एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया, पाँच डबल क्रोशिया, छः डबल क्रोशिया, सात डबल क्रोशिया। टोटल हमें सात डबल क्रोशिया बनाना है, यानी सेवन डबल क्रोशिया कर लिया हमने एक ही चेन में से। अब यहाँ से देखिए फिर से काउंट करेंगे, one two three fourth number chain पे डाल जाल डालते हुए सॉरी हम सिंगल क्रोशिया कर लेंगे। इस तरह से लेंगे और सिंगल क्रोशिया कर लेंगे हम। एक दो तीन और ये चौथे वाले चेन पे डालेंगे और सिंगल क्रोशिया कर लेंगे हम। फिर से यहाँ पे क्रोशिया पे धागा लेंगे और फिर से हम चार चेन तीन तीन चेन छोड़ेंगे, चौथे चेन में डालेंगे। एक दो तीन चेन छोड़ा हमने और चौथे चेन पे डालते ही हम यहाँ पे फिर से डबल क्रोशिया करेंगे सात बार, यानी सेवन टाइम हमें डबल क्रोशिया करना है। वन, ये टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स और ये सेवन। सात बार हमने डबल क्रोशिया कर लिए। फिर से यहाँ पे थ्री चेन स्किप करेंगे। One two three fourth number chain पे डालते हुए हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से इसे जॉइंट कर लेंगे इस तरह से। ये पूरी लाइन हमारी इसी तरह से बनती हुई जाएगी सेल डिज़ाइन। देखिए तो चलिए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेते हैं, फिर यहाँ आके जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पे डिज़ाइन की हमारी पहली लाइन कंप्लीट होती है। यहाँ सेवन डबल क्रोशिया हमने कर लिया। अब देखिए यहाँ पे चार चेन बची हुई, एक दो तीन चार। तो जहाँ हमने जॉइंट किया हुआ था इसी जगह पे डालेंगे और इसे जॉइंट कर लेंगे।
और पहले चेन से निकाल लेंगे। अब इधर पलटेंगे हम। पलटने के बाद एक चेन ले लेंगे हम। अब क्रोशिया पे धागा लेना है और यहाँ पे देखिए सेवन डबल क्रोशिया है। सबसे फ़र्स्ट वाले डबल क्रोशिया की इस तरह से अंदर से डालेंगे हम। इस तरह से क्रोशिया डालना है और यहाँ पे डबल क्रोशिया करेंगे। एक डबल क्रोशिया, ये दो डबल क्रोशिया, ये तीन डबल क्रोशिया। तीन डबल क्रोशिया करने के बाद एक चेन लेंगे हम। चौथे नंबर के डबल क्रोशिया को हम छोड़ देंगे, इसे नहीं बुनना है। और फिर उससे उसके बाद से तीन डबल क्रोशिया और है हमारे पास, एक, दो, तीन। चौथे नंबर डबल क्रोशिया को स्किप कर देना है, इसे स्किप करना है। क्रोशिया पे धागा लेंगे, इसे स्किप करेंगे और इसके बगल वाला जो है यानी फिफ्थ नंबर डबल क्रोशिया पे डालेंगे अंदर की ओर से, फिर यहाँ पे डबल क्रोशिया करेंगे। सिक्स नंबर डबल क्रोशिया के नीचे से डालेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे। सेवन नंबर डबल क्रोशिया के अंदर डालेंगे और डबल क्रोशिया करेंगे, लेकिन फोर्थ नंबर वाले को हम स्किप कर देंगे। इसे उसके बीच में हम यहाँ पे एक चेन ले लेंगे। फिर से देखिए, फिर क्रोशिया पे धागा लेंगे, यहाँ पे फिर इसी तरह से रिपीट करेंगे। फर्स्ट वाले पे डालेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे, सेकंड वाले पे डालेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे, थर्ड वाले पे डालेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे, वन चेन लेंगे, क्रोशिया पे धागा लेंगे, फोर्थ वाला डबल क्रोशिया स्किप कर देना है हमें, ये वाला छोड़ देना है। और फिफ्थ वाले में डालेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे, सिक्स पे डालेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे, सेवन पे डालेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे। इसी तरह से पूरी लाइन हम कंप्लीट करेंगे। हर डबल क्रोशिया के अंदर डबल क्रोशिया करेंगे, लेकिन यहाँ हमने सात डबल क्रोशिया बनाया है तो एक, दो, तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर एक चेन लेंगे, चौथे वाले डबल क्रोशिया को छोड़ देना है, फिर बगल में तीन डबल क्रोशिया सभी को कर लेंगे एक एक डबल क्रोशिया। इसी तरह से करते हुए बनाते हुए हम आके यहाँ पे इसे ज्वाइंट कर लेते हैं। फिर चलिए उसके बाद दिखाते हैं। यहाँ पे हमारी डबल क्रोशिया की लाइन कंप्लीट होती है। जो हमने यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया लिया होता है, इसे हम यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे इस तरह से। अब इधर घूम जाएँगे, ये हमारा उल्टा साइड है, अब सीधा साइड घूम जाएँगे हम। इस तरह से सीधा साइड घूमना है हमें। इसी जगह पर डालते हुए पहले जिस चेन में हमने इसे जोड़ा है, इसी चेन में डालते हुए पहले हम एक सिंगल क्रोशिया कर लेंगे इस तरह से। अब एक चेन ले लेंगे, देखिए सीधा भाग में आ गए। अब जो हमारे पास यहाँ गैप बनी हुई है, देखिए एक चेन का जो हमने गैप लिया था इसके अंदर क्रोशिया डालेंगे। यहाँ पे हम क्रोशिया चेंज कर लेंगे। यहाँ हम थ्री एम एम क्रोशिया से बना रहे थे, चेंज करेंगे इसे। Three point five M M crochet लेंगे यहाँ पे, या फोर एम एम भी क्रोशिया यहाँ पे ले सकती हैं आप। इसके अंदर डालेंगे डबल क्रोशिया बनाएंगे, one double crochet, two double crochet और ये three double crochet. Three double crochet करने के बाद देखिए क्रोशिया पे धागा लेंगे और जो पहली बार हमने देखिए यहाँ पे सात डबल क्रोशिया बनाया था तो एक दो तीन डबल क्रोशिया बुना था और एक डबल क्रोशिया को हमने छोड़ दिया था चौथे नंबर वाले डबल क्रोशिया को। तो इस बार चौथे नंबर वाले डबल क्रोशिया को बुनेंगे हम और इधर छोड़ देना हमें। तो देखिए एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया छोड़ेंगे और चौथे नंबर वाली जो डबल क्रोशिया है, फोर्थ नंबर वाली डबल क्रोशिया, इसे हम इस तरह से ऐसे क्रोशिया डालना है। फोर्थ नंबर वाले डबल क्रोशिया के अंदर से इस तरह से डालते धागे को लंबा खींचेंगे और यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे हम इस तरह से। फिर से इसके बगल में जहाँ हमने एक चेन लिया था इसी के बगल में फिर से हम तीन डबल क्रोशिया और बना लेंगे हम। एक, दो और ये तीन। देखिए कुछ इस तरह से बनेगी। फिर एक चेन लेंगे। अब देखिए यहाँ पे बीच में खाली जगह है, यहाँ पे हम डालेंगे और इसे सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर एक चेन ले लेंगे। अब यहाँ पे आ गए इस डिजाइन के बीच में, तो देखिए यहाँ पे एक चेन जो हमने लिया हुआ था इसके गैप में फिर से हम इसी तरह से करेंगे। पहले तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर एक डबल क्रोशिया नीचे से बनाएंगे हम। ये दो डबल क्रोशिया हो गया, तीन डबल क्रोशिया, फिर क्रोशिया पे धागा लेंगे और जो हमने चौथा नंबर है इसमें फोर्थ नंबर वाला डबल क्रोशिया जो छोड़ दिया था नीचे से, एक दो तीन, ये फोर्थ नंबर का डबल क्रोशिया है, ये वाली इसके अंदर से इस तरह से डालेंगे क्रोशिया और इसे धागे को लंबा खींचते हुए लाएंगे और इसे डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये चार डबल क्रोशिया हो गई। फिर यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया और बना लेंगे तो टोटल हमारे पास सात डबल क्रोशिया हो जाएंगे। फिर से एक, दो और ये तीन, तीन डबल क्रोशिया बना लिया हमने। फिर एक चेन ले लेंगे। अब देखिए यहाँ पे बीच में खाली जगह है, यहाँ पे डालेंगे और एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन ले लेंगे। फिर से यही डिज़ाइन हम जो हमने यहाँ रिपीट की हुई है, ये डिज़ाइन फिर से हम यहाँ पे रिपीट करेंगे, यहाँ पे रिपीट करेंगे। तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक डबल क्रोशिया नीचे से बनाएंगे, फिर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन लेंगे, फिर यहाँ पे बनाएंगे। तो इसी तरह से करते हुए हमारी लाइन कंप्लीट होगी। तो चलिए इसी तरह से लाइन कंप्लीट कर लेते हैं।
यहाँ हमारी डिज़ाइन कंप्लीट होती है देखिए, और यहाँ आके हम इसे जॉइंट कर लेंगे और पहले चेन से निकाल लेंगे। अब यहाँ पे हम कलर चेंज करते हुए दूसरा धागा लेंगे। अब इधर पलट जाएँगे हम उल्टा साइड, इसे टाइट कर लेंगे। इधर पलट जाना है। ये हमारा सीधा भाग था, उल्टा भाग हम आ गए इधर। अब देखिए क्या करना है हमें, यही दो लाइन को बार बार रिपीट करना है। तो एक बार और दिखा देती हूँ मैं आपको इस तरह से, ताकि इस कलर से आपको अच्छे से समझ में भी आ जाए। देखिए यहाँ हमने लिया क्रोशिया पे धागा। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास डबल क्रोशिया है, वन टू थ्री सभी के अंदर डालते हुए एक एक डबल क्रोशिया करेंगे। इस तरह से क्रोशिया अंदर की ओर डालना है और यहाँ पे डबल क्रोशिया करेंगे हम, वन डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया के अंदर की ओर से हमने यहाँ पे डालेंगे, दूसरा डबल क्रोशिया इसके अंदर से फिर से डालेंगे, तीसरा डबल क्रोशिया। अब एक चेन लेंगे, एक डबल क्रोशिया का हमने इधर से बुना है तो इसे छोड़ देंगे हम। तो देखिए हमारे पास सिक्स डबल क्रोशिया रहेंगे और एक नीचे साइड से रहेगी। तो जो हम सीधे साइड से आएँगे तो चौथे नंबर वाले डबल क्रोशिया को हम आगे साइड से बुनेंगे। तो देखिए यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया किए, एक चेन, ये वाला डालेंगे, इसमें बुनेंगे एक डबल क्रोशिया। ये हमारे फिफ्थ नंबर वाली डबल क्रोशिया है, सिक्स नंबर वाली डबल क्रोशिया और ये सेवेंथ नंबर वाली डबल क्रोशिया। इस लाइन में हम पीछे चेन नहीं लेंगे, सिर्फ यहाँ पे चेन लेंगे हम। क्रोशिया पे धागा लेंगे, फिर से देखिए यहाँ पे डालेंगे, या फिर से वही रिपीट करेंगे, वन डबल क्रोशिया, सेकंड वाले पे डालेंगे टू डबल क्रोशिया, थर्ड वाले पे डालेंगे थ्री डबल क्रोशिया, फिर वन चेन ले लेंगे, फोर्थ वाला डबल क्रोशिया स्किप कर देंगे, फिफ्थ वाला पे डालेंगे डबल क्रोशिया, सिक्स वाले पे डालेंगे डबल क्रोशिया, सेवन वाले पे डालेंगे डबल क्रोशिया। इसी तरह से ये राउंड पीछे के साइड हम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। तो इसी तरह से कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाते हैं। चलिए ये लाइन कंप्लीट कर लेते हैं, फिर एक बार और दिखा देती हूँ मैं आपको डिज़ाइन। तो यहाँ पे देखिए हमारी डबल क्रोशिया की लाइन कंप्लीट हुई पीछे साइड से। अब यहाँ पे आके इसे ज्वाइंट कर लेंगे।
ये जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाई है, इसमें डालेंगे, जॉइंट कर लेंगे। इस तरह से इसे जॉइंट करेंगे, इस तरह से, इस तरह से। पहले चेन से निकाल लेंगे इसे, फिर इधर पलट जाएँगे, सीधे तरफ़ आ जाएँगे हम इस तरह से। देखिए, सीधे भाग पे आ जाना है, इसे इस तरह से पलट लेंगे, ऐसे। एक चेन ले लेंगे हम, क्रोशिया पे धागा लेंगे। अब देखिए इसके बीच में डिजाइन बनाना में ये जो दिख रही है आपको, यहाँ पे डालेंगे, पहले थ्री डबल क्रोशिया करेंगे, one double crochet, two double crochet और ये three double crochet. Three double crochet किया हमने, क्रोशिया पे धागा लेंगे। अब जो एक डबल क्रोशिया देखिए बाहर और नीचे से दिख रही है, साइड से देखिए ये वाली, ये अकेला डबल क्रोशिया किस तरह से नीचे से लेंगे हम, ऐसे, और यहाँ ऐसे इस तरह से लेंगे और इसे इसके बुनाई करेंगे। यही एक डबल क्रोशिया जो हमने छोड़ा हुआ था सबसे पहली लाइन में जो हमने बनाया था, तीन डबल क्रोशिया बनाया, सात डबल क्रोशिया में से एक डबल क्रोशिया को छोड़ दिया था हमने चौथे नंबर वाले पे। तो ये चौथे नंबर वाले डबल क्रोशिया चलती हुई जाएगी हमारी डिज़ाइन में और यही डिज़ाइन बनेगी। फिर इसके बगल में डालेंगे और फिर से तीन डबल क्रोशिया कर लेंगे इस तरह से। देखिए तीन डबल क्रोशिया इधर बनाएँगे, बीच में से एक डबल क्रोशिया ले लेंगे, तीन डबल क्रोशिया इधर। अब सीधे साइड से हमें चेन लेना है, एक चेन लेंगे। अब देखिए यहाँ पे खाली जगह है, इन छः डबल क्रोशिया के बीच में यहाँ पे खाली जगह दिखेगी आपको, यहाँ पे हमें एक सिंगल क्रोशिया बनाना है, फिर एक चेन ले लेंगे और फिर देखिए छः डिजाइन में से बीच में जो हमने एक चेन लिया हुआ था यहाँ पे आ जाएँगे, फिर से यही रिपीट करेंगे। तो इसी तरह से करते हुए आपको चार से पाँच इंच लंबाई इसकी बना लेनी है। उसके बाद फिर आगे किस तरह से घटाना और इसे बांधना कैसे है वो मैं आपको दिखा दूँगी। देखिए ये थ्री डबल क्रोशिया कर लिया हमने, एक डबल क्रोशिया हम नीचे से बनाएंगे, यहाँ से इस तरह से लेंगे। देखिए ऐसे लिया हमने, यहाँ डबल क्रोशिया बनाया, फिर इसी के बगल में साइड करते हुए जहाँ एक चेन लिया था इसी जगह पे डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया और कर लेंगे हम। तो टोटल हमारे पास सात डबल क्रोशिया फिर से हो जाएंगे। एक हो गया, ये दो और ये तीन। फिर एक चेन ले लेंगे हम और फिर से हम यहाँ पे देखिए इन छः के बीच में यहाँ पे खाली जगह दिख रही है, यहाँ पे यहाँ कोई चेन नहीं लिया हुआ लेकिन यहाँ पे फिर भी खाली जगह दिखेगी आपको। तो यहाँ पे एक चेन ले लेंगे सिंगल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर यहाँ पे डिजाइन बनाएंगे। तो इसी तरह से ये डिजाइन बनती हुई जाएगी। देखिए तो चलिए ये पूरा कर लेते हैं हम।
पाँच इंच तक इसकी बुनाई करेंगे हम। देखिए, यहाँ से हम देखेंगे, नापेंगे, यहाँ से लेके पाँच इंच तक इसकी बुनाई करेंगे। तभी हमारे दो इंच हो गए, तीन इंच और बुनेंगे तो फिर दिखाते हैं आपको घटाने का तरीका। तो देखिए, यहाँ हमारी डिज़ाइन ख़त्म हुई। तो यहाँ पे पाँच इंच बना के हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। यहाँ से हम नाप के दिखाते हैं आपको। देखिए तो यहाँ पे इस तरह से नापने से ये पाँच इंच की हमारी डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो जाती है। अब देखिए यहाँ से घटाने का तरीका। डिज़ाइन हमारी यहाँ से शुरू हुई थी और हमने यहाँ पे अंत किया। ये हमारी आगे की डिज़ाइन रहेगी। अब क्या करना है कि बंद हमें शुरुआत तरफ़ से करना है। देखिए, जहाँ से हमने शुरुआत किया था, शुरुआत हमने इधर से किया हुआ था और डिज़ाइन हमने यहाँ ख़त्म किया है। अब इसे इस तरह से रखेंगे, ऐसे, जहाँ से हमने शुरुआत किया था, इधर से अब देखिए हमें घटाना है। इस तरह से हम ये कलर ले लेंगे, चाहे तो आप इसी कलर से ले सकती हैं। पहले गांठ लगा लेंगे हम। अब देखिए, ये धारियाँ दिख रही है आपको। ये जो डबल क्रोशिया है, इसमें डालेंगे हम और पहले चेन से निकाल लेंगे। फिर इसी जगह पे डालेंगे और एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे हम। अब ये जो डिज़ाइन है, इसके बीच में डालेंगे और यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया करेंगे हम। इस डिज़ाइन के बीच में सिंगल क्रोशिया करना है हमें। अब ये जो फाइव पाँच चेन हमने लिया हुआ था, देखिए, शुरुआत में इस तरह से यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया करेंगे। अब यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर यहाँ एक सिंगल क्रोशिया करना है आपको। फिर देखिए, यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करेंगे, यानी पूरी लाइन हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। चेन नहीं है साइड में, हमारी साइड में बीच बीच में देखिए जो हमने चेन ली हुई थी, इसी के अंदर डालते हुए हमें सिंगल क्रोशिया करना है। फिर जो ये सेल डिज़ाइन है, इसके बीच में जो हमने सात चेन बनाया था, सात डबल क्रोशिया बनाया था, इसके अंदर डालेंगे और यहाँ भी एक सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। फिर देखिए, यहाँ पे बनाएँगे सिंगल क्रोशिया। इसी तरह से करते हुए ये लाइनें सिंगल क्रोशिया की हम कंप्लीट करेंगे, पूरी लाइन हम सिंगल क्रोशिया कर लेंगे। तो देखिए, यहाँ पे फिर सिंगल क्रोशिया हम इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे, पहली वाली सिंगल क्रोशिया से। तो कुछ इस तरह से हमारी ये बन जाएगी। अब देखिए, यहाँ से एक चेन ले लेंगे, सेकंड वाले डबल क्रोशिया पे डालेंगे और थर्ड वाले पे डालेंगे। तीनों को एक साथ बंद करना है हमें सिंगल क्रोशिया करते हुए। फिर से देखिए, यहाँ पे डालेंगे एक सिंगल क्रोशिया लेंगे, दूसरे में से लेंगे, तीन फंदे हो गए, तीनों को एक साथ बंद करेंगे। फिर यहाँ एक लेंगे, यानी तीन फंदे करके एक साथ बंद करेंगे हम। ये कैप ऐसी है कि आप इसे दोनों साइड से पहन सकती हैं। ये 2in1 cap है, इधर से भी पहन सकती हैं और उल्टी साइड से भी पहन सकती हैं। मैं उधर से भी दिखा दूंगी, पहले ये सिलाई ख़त्म कर लेते हैं। देखिए फिर यहाँ पे लेंगे, यहाँ एक फंदा लेना है, उसके अगली वाली चेन पे लेना है। टोटल तीन फंदे हो जाएंगे। फिर तीनों को एक साथ बंद करेंगे। फिर देखिए यहाँ पे लेंगे एक, फिर इधर से लेना है, फिर इसे बंद करेंगे। फिर एक फंदा लेंगे, ये दो फंदा, ये टोटल तीन हो गए, तीनों को एक साथ बंद किया है हमने। फिर एक यहाँ पे लेंगे, एक इधर, टोटल थ्री हो गए, बंद करेंगे। एक, दो, तीन हो गए। फिर से देखिए इधर, इसी तरह से करते हुए हम पूरी लाइन में कंप्लीट करेंगे। बंद किया हमने, फिर इधर लेंगे। सिंगल क्रोशिया करते हुए हम इसकी बुनाई करते हुए बंद करेंगे। तीन तीन फंदे लेते हुए बंद करेंगे इसे। तीन फंदे हो गए, बंद करेंगे इसे। फिर यहाँ एक लेंगे, इधर एक लेंगे, टोटल तीन हो गए, बंद करेंगे इसे। फिर से यहाँ पे डालेंगे, एक हो गया, यहाँ दो हो गए, तीन हो गए। अब लास्ट में सबसे पहले जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाई थी यहाँ पे इसे जॉइंट करेंगे इस तरह से। फिर से एक चेन लेंगे, देखिए, और फिर इसी तरह से हम इसे बंद करेंगे। यहाँ हमने लिया, फिर इस जगह पे डालेंगे एक, दो हो गया, ये तीन, तीनों को एक साथ बंद करेंगे। फिर देखिए यहाँ पे लेंगे एक, दो, टोटल तीन हो गए, बंद किया। फिर से लेंगे यहाँ पे एक, दो और एक हमारे फंदा पहले से एक, तीन हो गए। फिर से यहाँ पे लेंगे एक, दो, बंद करेंगे। फिर लेंगे एक, दो, टोटल तीन हो गए, बंद करेंगे इसे। फिर से लेंगे यहाँ पे एक, दो, देखिए तीन फंदे हो गए, तीनों को एक साथ बंद करेंगे। फिर से लेंगे यहाँ पे एक हो गया और ये दो, बंद किया सिंगल क्रोशिया से, एक ले लेंगे और यहाँ पे जॉइंट करते हुए इसे हम तीन फंदों का एक फंदा कर देंगे। हम यहाँ पे धागे को काट लेंगे हम लंबा करते हुए, और यहाँ पे जो बचे हुए हमारे फंदे उसे हम सुई से सिल लेंगे इसे। अब जो बचे हैं फंदे उसे सुई से सिलेंगे हम। तो देखिए जो बचे फंदे हम इस तरह से सुई से लेंगे।
इस फंदे को खींच देंगे इस तरह से। तो देखिए यहाँ पे बंद हो जाएँगी ये, इस तरह से बंद हो गए। अब अंदर की ओर करते हुए हम इसे धागे को निकाल लेंगे और यहाँ पे इसे सिलाई लगा लेंगे, एक गांठ लगा लेंगे ताकि ये पक्का हो जाए हमारा। यहाँ पे धागे को काट लेंगे। देखिए यहाँ पे हमारी कैप बनके रेडी हो जाती है। कितनी प्यारी सी, कितनी खूबसूरत सी। तो ये हमारा सीधा साइड से कैप है और देखिए इधर उल्टा साइड है, तो इधर भी बहुत ही खूबसूरत सी डिजाइन लगती है। आप चाहे तो दोनों साइड से इसे पहन सकते हैं। देखिए जो धागे निकले हुए इसे काट लें, अंदर छुपाते हुए आप इसे दोनों साइड से इसे पहना सकती हैं बच्चे को। देखिए इस तरह से कैप बन के हमारी रेडी हो गई। कितनी खूबसूरत कैप है। आप चाहे तो यहाँ पे इसे डोरी लगा सकते हैं दोनों साइड, चाहे बच्चे के सर से खुले ना। तो मैं यहाँ पे पहना के दिखा देती हूँ आपको। तो देखिए कुछ इस तरह से शेप में आएगी ये। तो कितनी प्यारी, कितनी खूबसूरत लग रही है देखिए। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको अच्छा लगा। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं फिर कुछ नए वीडियो के साथ। Thank you.